ओम शांति। मेरा लौकिक नाम मेघा कौल है और मैं पंजाब स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट में टेबल टेनिस कोच हूँ और मुझे इस ज्ञान में आए दस साल हो गए हैं। जब से मैं बाबा की बनी हूँ तो मुझे बहुत सारे बहुत प्यारे अच्छे अनुभव हुए हैं। तो नहीं समझ आ रहा कि पहले कौन सा शेयर करूँ, फिर भी मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि एक बार थर्टी फर्स्ट दिसंबर को मैं बाबा मिलन करके वापस आ रही थी, तो मैं ट्रेन में थी, तो मुझे एक बाबा के बच्चे ने पूछा कि आपको कैसे पता कि बाबा आपको बहुत प्यार करते हैं? मैंने बोला मुझे कभी ज़रूरत लगी नहीं कि मैं ये फील करूँ बाबा मुझे प्यार करते हैं कि नहीं। वो बच्चा थोड़ा सा शरारती टाइप था, तो उसने बोला कि आप बाबा को अपनी कोई विश पूरी करने के लिए बोलो, ऐसी विश जो अभी तक पूरी नहीं हुई, तो हम देखते हैं कि बाबा कुछ दिनों में आपकी वो विश पूरी करते हैं कि नहीं। तो मैंने बोला चलो ठीक है, मैं भी ट्राई करती हूँ कि बाबा मुझे कितना प्यार करते हैं। तो उसी टाइम रात के सुबह अमृत वेला था, सुबह तीन बजे था, मैं ट्रेन की ऊपर वाली बर्थ में बैठी थी। तो मैंने सूक्ष्म वतन में गई और वहाँ जाके मैंने बोला बाबा आ, मेरे पास कार नहीं है और आप मुझे विद इन टू मंथ्स में एक कार लेके दो। और साथ में ये भी बोला कि बाबा ये आपका टेस्ट है, मैंने देखना है कि आप मुझे प्यार करते हो कि नहीं। जबकि उस टाइम तो मुझे कार चलानी आती भी नहीं थी। तो दो जनवरी को मैं पटियाला पहुंच गई। तो लेकिन आप बाबा का ऐसी कृपा या मेरे को बाबा ने अनुभव कराना था कि मुझे तुम्हारे से बहुत प्यार है। दो जनवरी को मैं पटियाला पहुंची और दो फरवरी को मेरे पास कार आ चुकी थी और मुझे जबकि चलानी भी नहीं आती थी। मतलब दो फरवरी के बाद फिर मैंने पूरा मार्च में कार चलाना सीखी और मैंने गाड़ी में ही बोल दिया था कि बाबा ये जो मैं कार ले रही हूँ आपकी सेवा के लिए है, जो भी बाबा का बच्चा मुझे बोलेगा कि सेवा करनी है तो इस गाड़ी के थ्रू मैं ज़रूर करूँगी। कहने का भाव ये है कि बाबा ने अपना प्यार दो महीने में मुझे बता दिया, जबकि मुझे गाड़ी चलानी नहीं आती थी। पहले मैंने गाड़ी खरीदी और बाद में चलानी सीखी। और एक बहुत अच्छा अनुभव है कि हमारा एक अपना घर था, लेकिन मैं चाहती थी कि हम एक और अच्छा नया घर बनाएं। तो मैं चाह रही थी कि जो मेरा घर हो किसी बाबा के बच्चे के घर के पास हो। तो मेरे हस्बैंड ने किसी और एरिया में घर पसंद कर लिया और एडवांस पैसे दे दिए। तो मैंने आश्रम में आई और मैंने बाबा को बोला बाबा आप मुझे कहाँ घर लेके दे रहे हो, वहाँ तो कोई बाबा का बच्चा रहता नहीं है।
तो पता नहीं ऐसा क्या हुआ, किसी ने आके बोला कि वो एरिया ठीक नहीं, वहाँ कुछ भी मतलब कुछ भी हुआ, तो मेरे हस्बैंड ने वहाँ का जो एडवांस पेमेंट देते हैं वो कैंसिल कर दी। और आज बाबा की कृपा से मेरा जो घर है बहुत सुंदर घर है और ऊपर सबसे टॉप पे बाबा का ही पूरा आश्रम मैंने बना रखा है, ऊपर कमरा है बाबा का, बहुत सुंदर कमरा। और जो मेरा पड़ोस है वो सारे बाबा के बच्चों से भरा हुआ है। मतलब कहने का बात है कि मैं बाबा को बोलती हूँ और ऐसा लगता है कि मैं 24 घंटे बाबा की गोद में रहती हूँ कि बोला पूरा हुआ, बोला पूरा हुआ। और एक और एक्सपीरियंस बताना चाहूँगी कि जो मेरे मम्मा थे वो भक्ति मार्ग में बहुत ज़्यादा थे और मैं कहती थी मम्मा एक बार आप ज्ञान सुनो, बाबा साक्षात आए हैं, ज्ञान सुनो। तो एक बार दो बार मेरे मम्मा क्लास लेने आए, लेकिन घर में आके बोलते हैं कि आ, मैं नहीं इस ज्ञान को मानूंगी, ये तो कृष्ण जी को भगवान नहीं कहते, सतयुग का राजकुमार कहते हैं। मैंने बोला ठीक है मम्मा आप मत जाओ। लेकिन फिर मैंने बाबा को प्रार्थना करी, मैं कि बाबा ये जो मेरे मम्मा है बहुत अच्छी आत्मा है, आपसे विनती है कि इनको भी अपना ज्ञान दो कि पता लगे कि साक्षात परमपिता परमात्मा इस धरा पे आ चुका है। पूरे एक साल बाद अचानक से मम्मा को ज्ञान हुआ, कुछ ऐसा एक्सपीरियंस हुआ। आज मेरे मम्मा सुबह पिछले तीन साल से दो बजे का अमृत वेला कर रहे हैं और बाबा के परम प्यारे बच्चे बन चुके हैं। मतलब ऐसे एक्सपीरियंस है कि मैं क्या बताऊं। एक लास्ट एक्सपीरियंस, मैं थोड़ी अग्रेसिव नेचर की थी जब तक मैं बाबा का बच्चा नहीं थी, लेकिन जब से मैं बाबा का बच्चा बनी हूँ तो इतनी शांति, इतनी स्थिरता आ गई है कि मुझे खुद नहीं पता। ये बात मुझे दूसरे लोग बोलते हैं। पहले मैं ऑफिस में सब मुझे गुड मॉर्निंग, मैं भी उनको गुड मॉर्निंग बोलती थी, लेकिन मैंने अपने ऑफिस में किसी को कुछ बोला नहीं, वो 45 का स्टाफ है, लेकिन मेरी पर्सनैलिटी देख के अब सब लोग मुझे खुद बोलते हैं मेघा बहन ओम शांति, ओम शांति। तो मैं सरप्राइज्ड होती हूँ कि आप मुझे गुड मॉर्निंग क्यों नहीं कहते। कहते नहीं मेघा बहन, आपको देख के मन करता है कि आप एक शांत और स्थिर आत्मा हो, तो हम मतलब जो सरदार लोग भी हैं, जो जो भी अलग अलग धर्मों के लोग मेरे ऑफिस में हैं, लेकिन बाबा की ऐसी कृपा है कि वो मुझे देख के ही बोलेंगे मेघा बहन ओम शांति, ओम शांति। तो कहने का मतलब कि जब से बाबा मिले हैं, शब्द ही नहीं है क्या बयान करूं, क्या मिल गया है। तो मेरा सबसे हाथ जोड़ के निवेदन है, एक बार, सिर्फ एक बार आप brahmakumaris आश्रम आइए, अपनी बाबा को बातें करें और बाबा को अपनी प्रॉब्लम्स बताएं। तो मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि बाबा आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस कराएंगे। और प्लीज़ एक बार मेरा एक्सपीरियंस सुन के एक बार ज़रूर आप brahmakumaris आश्रम आए और इसको अनुभव को एक बार ज़रूर ट्राई करें। ओम शांति।